आज की हिंदी कक्षा में आप सब का स्वागत है तो सभी बच्चे अपनी हिंदी भाषा माधुरी भागदों की पुस्तक का पीच नमबर छेक का लेसन नमबर वन खोल लीजिए और आज आईए हमारे आज की टॉपिक कविता मेरे प्यारे अबमचो यह कविता मेरे प्यारे अबमचो श्री अयोध्या सिंग उपाध्याय हरी अध जीने लिखी है इस कविता को पढ़ने का हमारा उद्देश्य यानी मोटे यह है कि हमें उगते हुए सूरज, चहचाहाती चिडिया और गुनगुनाते भवरों से हमेशा मेहनत करने की सीख लेनी चाहिए और आलस छोड़कर अपने सभी काम समय पर कर लेने चाहिए अब बेटा मैं आपको इस कविता की समरी सुनाओंगी इस कविता में अयुध्य सिंग उपाध्यायक ने दिखाया है कि मा अपने बच्चे को अपने बेटे को कह रही है कि लाल मेरे बेटे सुबा हो गई है इसलिए अपनी आँखें खोल लो और पानी से अपना मूँ धोलो थ्यूंकि रात बीच चुकी है और पौधों पर कमल दल यानि कि कमल की पंखुडियां खिल गई है और उन कमल की पंखुडियां के ऊपर भौरे जूल रही है घूम रही है जो चिडियां है वो पेडों पर चहचा रही है गुनगुना रही है और बहुत ही ठंडी और सुन्दर हावा बैहने लगी है यानि कि चलने लगी है आकाश में एक नियारी सी लालिमा चा गई है और इस सबसे धर्ती बहुत प्यारी लग रही है सुरज उगने के कारण सुभा हो गई है और सुभा होने के कारण सुरज की सुनेहरी चाया उसकी परचाई उसकी शेडो पानी यानि कि जल में पड़ रही है तो मा आपने बेटे को कह रही है कि मेरे बेटे मेरे लाल ऐसा सुन्दर समय गवाओ मत बरबाद मत करो और आलस को खतम करके आलस को छोड़ कर अपने सभी काम समय पर कर लो तो प्यारे बच्चों अब समरी सुनाने के बाद हम इस कविता के वर्ड मीनिंग डिफिकल्ट वर्ड यानि की इन डिफिकल्ड वर्ड के इंगलिश मीनिंग डिसकस करेंगे और समझेंगे हमारा पहला शब्द है लाल लाल रंग नहीं लाल मीन्स बेटा बेटा को इंगलिश में क्या कहते हैं सन सो एन सन हमारा नेक्स्ट वर्ड यानि की शब्द है कमल दल कमल दल मीन्स कमल की पंखुडियां कमल की पंखुडियों को इंगलिश में क्या कहते हैं लोटस पेटल्स, कमल दल की पंखडियों को क्या कहते हैं, मेरे साथ रिपीट कीजिए, कमल दल का मीनिंग, लोटस पेटल्स, L-O-T-U-S, लोटस, P-E-T-A-L-S, पेटल्स, नेक्स्ट वर्ड, अती, अती मीन्स बहुत, बहुत का इंग्लिश मीनिंग, वेरी, D-E-R-Y, वेरी, अती का मीनिंग, वेरी, नेक्स्ट वर्ड है, नभ, नभ का अर्थ क्या होता है, नभ का मीनिंग क्योता है, आकाश, आस्मान, अंबर, आकाश को इंग्लिश में, नभ को इंग्लिश में क्या कहेंगे, स्काय, S-K-Y, स्काय, नभ का मीनिंग, स्काय, नेक्स्ट है न्यारी, न्यारी का मीनिंग अनोखी, अनोखी को इंग्लिश में क्या कहते हैं, स्ट्रेंज, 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 न्यारी का मीनिंग स्ट्रेंज, आधान यक्वा रको बड़ी इ, न्यारी, न्यारी मीन्स अनोखी, अनोखी का इंग्लिश मीनिंग स्ट् चवी का इंगलिश मीनिंग ब्यूटी, बी ए यू टी वाइ ब्यूटी, हमारा नेक्स्ट वर्ड है भूर, भूर मेंस सुबह, सुबह का इंगलिश मीनिंग मौनिंग, क्या कहते हैं सुबह को इंगलिश में? मौनिंग, भूर मीन्स सुबह, और सुबह का मीनिंग मौनिंग, ह यनिकी water, w-a-t-e-r, water, gel means water, हमारा next word है, छाया, छाया को क्या कहते है, परचाई, छाया का मीनिंग यनिकी अर्थ क्या हुआ, परचाई, यनिकी shadow, s-h-a-d-o-w, shadow, प्यारे बच्चो, अभी हमने इसके difficult meaning डिसकस किये, अब हम बेटा इस poem को recite करेंगे, बेटा मेरे साथ इस poem को दोराईए, recite कीजिये, उठो लाल, अब आँखें खोलो, पानी लाई हो मोधोलो, बीती रात कमल दल फूले, उनके उपर भौरे जूले, चिनिया चेहक उठी पेडों पर, बेहने लगी हवाती सुन्दर, नब में प्यारी लाली छाई, धर्ती ने प्यारी छवी पाई, भोर हुआ, सूरज उग आ जल में पड़ी सुनेहरी छाया, ऐसा सुन्दर समय नखो, मेरी प्यारे अब मत सो, चलो बच्चों, अब अगले पेज पेज पे आते हैं, पेज नमबर सेवन, यहाँ पे हमारी एक्साइज है, शब्द ग्यान, यानिके वर्ड मेनि, बेटा, यहाँ पर कुछ शब्द दिय गए हैं, हमने उन शब्दों के मीनिंग, यानिकि अर्थ लिखके उनके वाक्य बनाने हैं, वाक्य क्या होते हैं, संटैंसिस, यानिकि हम पहले वर्ड लिखेंगे, उसके बाद उसका अर्थ लिखेंगे, और उसके बाद उसका वाक्य बनाएंगे, चलिए, हमारा पहला क्या है meaning ? बेटा . बेटा को English में क्या कहते है ? सन . हमने इसका अर्थ लिका . अब हम इसका वाक्य बनाएंगे ? यानी कि sentence लाल का वाक्य बनाएंगे ? मां अपने लाल से बहुत प्यार करती है अब देखिये हमने लाल का वाक्य बनाया है ? लाल शब्द है इसमें, तो लाल का हमने संटेंस यनिकी वाक्य बनाया, मा अपने लाल से बहुत प्यार करती है, यनिकी ममा अपने बेटे से अपने लाल से बहुत जादा प्यार करती है, बेटा आप इस शब्द के और भी कई वाक्य बना सकते हैं, जैसे मैंने एक वाक्य और बनाया है सुमन अपने लाल को दुखी नहीं देख सकती यानि कि जो सुमन है वो अपने लाल यानि बेटे को दुखी नहीं देख सकती दूसरे शब्द पे आते हैं हमारा दूसरा शब्द क्या है पढ़िए कमल दल कमल दल का मीनिंग यानि अर्थ क्या होता है कमल की पंखुडिया मेरे साथ रपीट कीजे कमल दल का अर्थ कमल दल का अर्थ होता है कमल की पंखुडिया कमल की पंकुडियों को इंगलिश में क्या कहते हैं Lotus Petals क्या कहते हैं Lotus Petals कमल दल का वाक्य बनाएंगे यानि कि sentence बनाएंगे तालाब में कमल दल खिले हैं यानि कि तालाब यानि कि पॉंड में कमल की पंकुडियां खिली हुई है एक और वाक्य बनाएंगे कमल दलपल भौरे मंडरा रहे हैं यानि कि जो कमल की पंकुडियां हैं उस पर भौरे बैठ रहे हैं मंडरा रहे हैं बेटा आप इस शब्द के और भी कई वाक्य बना सकते हैं बेटा शब्द ग्यान यानि कि word meaning sentences के पहले दो word हम लोगों ने डिस्कस किये और समझे जैसे कि पहला word था लाल हमने लाल को डिस्कस किया उसके बाद हमने कमल दल यानि कि कमल की पंक्रियां इसका वाक्य बनाया बेटा बाकी बचे हुए जो शब्द हैं वो आप अपने मम्मी पापा की सहायता से उनके अर्थ लिखेंगे और उनके वाक्य बनाएंगे एक बार में आपके साथ बिसकस जरूर करूँगी हमारा तीसरा शब्द है अती क्या है तीसरा शब्द? अती अती का मतलब अर्थ बहुत यानिकी वेरी आप अती का वाक्य बनाएंगे रमा की साड़ी अती सुन्दर है क्या वाक्य बनाए हमने अती का? रमा की साड़ी अती सुन्दर है आप इस शब्द के और भी कई वाक्य बना सकते हैं हमारा अगला शब्द है नभ नभ means आकाश, आकाश यानि आस्मान, अंबर और इसका English meaning क्या है? sky नब का वाक्य बनाएंगे sentence बनाएंगे नब का रंग नीला होता है यानि कि जो sky होती है वो blue होती है न एक वाक्य और बनाएंगे इसका नब में काले बादल चाये हैं आप नब के और भी कई वाक्य बना सकते हैं तो बेटा अपने मम्मी पापा की हेल्प से आप इसके word meaning sentence बनाएंगे हमारा अगला शब्ध है न्यारी न्यारी means अनोखी यानि कि strange न्यारी का एक वाक्य बनाते है छोटे बच्चों की बातें न्यारी होती है यानि कि अनोखी होती है चोटे बच्चे अनोखी बाते करते हैं बेटा आप अपने मम्मी पापा की हेल्प से न्यारी के और भी कई वाक्य बना सकते हैं और भी कई sentence बना सकते हैं हमारा अगला शब्ध है चवी यानि कि शोभा, ब्यूटी, सुन्दरत चवी का वाक्य यानि कि sentence बनाएंगे मंदिर की चवी देखकर सब हैरान हो गए मैंने क्या वाक्य बोला? चवी का मंदिर की चवी देखकर यानि कि मंदिर की ब्यूटी, यानि कि शोभा देखकर सब हैरान रह गए या हो गए आप अगले शब्द पे आते हैं भोर भोर का मेनिग सुबह सुबह का इंगलिश मेनिग मौनिंग अब भोर का वाक्य अनी संटैंस बनाएंगे सूरज उगने पर भोर हो जाती है बेटा आप भोर के और भी कई वाक्य बना सकते हैं हमारा अगला शब्द है जल में क्या कहते हैं वाटर जल का वाक्य अनी संटैंस बनाएंगे जल गरम है जल ठंडा है मुझे थोड़ा सा जल दे दो बेटा आप जल शब्द के और भी कई वाक्य बना सकते हैं हमारा अगला शब्द है चाया चाया मीन्स परचाई यनि की शेडो चाया का वाक्य बनाएंगे सूरज उगने पर उसकी चाया पानी में पढ़ रही थी यनि सूरज उगने के बाद उसकी जो परचाई या उसकी शेडो है वो पानी में पढ़ रही थी बेटा आप छाया शब्द के और भी कई वाक्य बना सकते हैं तो बेटा आपने word meaning sentences में जो word दिये गए हैं आपने ममी पापा की help से इन सभी word meaning का meaning लिखकर उसके वाक्य अपनी copy पर लिखने हैं तो प्यारे बच्चो आज हमने part number 1 की कविता मेरे प्यारे अबमत सोओ में क्या समझा हमने पहले ये poem recite की जिसमें कवी ने बताया है कि हमें आलस नहीं करना चाहिए और हर काम समय पर करना चाहिए हमने इस poem को recite किया इसके difficult English meanings को समझा और इसके शब्द ज्यान में से शब्दों के meaning लिखकर अर्थ लिखकर उनके वाक्य बनाई तो बेटा आपने अब इस कविता को दूबर अच्छी तरह recite करना है पढ़ना है और इसके English meanings को revise करना है याद करना है और इसके word meaning sentences को copy पर लिखना है अगले topic के साथ हम फिर में लेंगे तब तक के लिए गुड़ बाई